Hello everyone, welcome back to Iconic Infotech. Computer class की सीरीज़ में आज हमारा यह एट्थ लेक्चर है और आज इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं keyboard की। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर keyboard. सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ keyboard. Keyboard क्या होता है? Keyboard is a basic input device that is used to enter data or instructions into a computer or any other electronic device by pressing keys. Keyboard जैसे कि आपको पता है कि एक इनपुट डिवाइस है जिसके द्वारा हम डेटा या इंस्ट्रक्शन को कंप्यूटर के अंदर एंटर करवाते हैं या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर एंटर करवाते हैं बाय प्रेसिंग कीज़। मतलब keyboard के ऊपर कुछ एक कीज़ लगी होंगी, आप उनको दबाएंगे तो उनके द्वारा एक इनपुट डेटा और इंस्ट्रक्शन के रूप में कंप्यूटर के अंदर हम एंटर करते हैं। As the name implies, a keyboard is basically a board of keys. जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, keyboard मतलब एक ऐसा बोर्ड जिसके ऊपर बहुत सारी कीज़ लगी हुई हैं। It consist of multiple keys which create numbers, letters, symbols etcetera. Keyboard के ऊपर बहुत सारी कीज़ लगी हुई होती हैं जिनके द्वारा आप नंबर टाइप कर सकते हैं, लेटर्स टाइप कर सकते हैं, कोई भी सिंबल वहाँ पे टाइप कर सकते हैं। Keyboards are connected to a computer through USB और Bluetooth devices for wireless communication. Keyboard जो हैं कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किए जाते हैं थ्रू यूएसबी, यूएसबी केबल के साथ में या फिर कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस के साथ में फॉर वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए। The keyboard design is derived from the typewriters. जो keyboard का डिज़ाइन है वह टाइपराइटर से लिया गया है। A standard keyboard has 104 keys. जो एक स्टैंडर्ड keyboard होता है उसके अंदर 104 कीज़ होती हैं। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रखना है, कई बार ये एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है कि एक keyboard में कितनी कीज़ होती हैं, तो आंसर होगा 104, 104 कीज़। तो आगे हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ keyboard की। हमारे पास बहुत तरह के keyboard के टाइप्स हैं। कुछ एक की मैं यहाँ बात करूँगी जो कॉमनली आपके ज़्यादातर यूज़ होते हैं। सबसे पहले है QWERTY keyboard, Q W E R T Y, QWERTY keyboard. It is the most commonly used keyboard with computers in modern times. जो आज के टाइम पे आप keyboard का इस्तेमाल कर रहे हैं वह क्वर्टी keyboard है। It is named after the first six letters of the top row of buttons.
जो आपका keyboard है उसमें जो फर्स्ट टॉप रो है वहाँ पे आपके जो कीज़ लगी होंगी वो Q W E R T Y इस तरह से लगी होंगी, जैसे कि आप नीचे इमेज में भी देख पा रहे हैं कि जो आपकी टॉप रो बॉटम बटन हैं वो सारे कैसे लगे हैं। पहले क्यू की है, फिर डब्ल्यू है, ई है, आर है, फिर टी है, फिर वाई है, और इसी की वजह से इसका नाम क्वर्टी keyboard है। आपको मैं फिर से एक बार बता देती हूँ, जो आज के समय में जो आप यूज़ कर रहे हैं keyboard वो सारे क्वर्टी कीबोर्ड्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट है AZERTY keyboards, A Z E R T Y. It is considered the standard French keyboard. यह एक स्टैंडर्ड फ्रेंच का keyboard है। It is developed in France as an alternative layout to QWERTY layout. यह फ्रांस में बनाया गया है और यह क्वर्टी लेआउट के अल्टरनेट में बनाया गया है। जैसे वहाँ पे क्वर्टी में पहले जो कीज़ थी वो Q W E R T Y थी, इसमें क्या हो गया है, क्यू और डब्ल्यू जो की है वो चेंज हो गई हैं ए और जेड से। ठीक है, आप जैसे कि ऊपर डायग्राम में देख सकते हैं, पहले था Q W E R T Y और इसमें आपकी कीज़ हैं A Z E R T Y. AZERTY keyboard differ from QWERTY keyboard not only the placement of letters but also in many other ways. जो AZERTY keyboard और क्वर्टी keyboard में सिर्फ जो कीज़ हैं उन्हीं का ही अलग-अलग नहीं है, बल्कि जो इन दोनों के अंदर जो डिफरेंस है वो यह भी है कि जो AZERTY keyboard है it gives emphasis on the accents. जो आपके एक्सेंट्स हैं उनके ऊपर भी ये फोकस करता है, which is required for writing European languages like French. जो यूरोपियन लैंग्वेजेस लिखने के, जब हम कोई भी यूरोपियन लैंग्वेज को टाइप करते हैं, लिखते हैं, तो उसमें कुछ एक टाइपिंग के साथ में कुछ एक्सेंट्स भी वहाँ पे टाइप होते हैं, तो वह उन्हीं को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। आपको याद रखना है कि जो ये AZERTY keyboard है यह फ्रेंच में बनाया गया है, फ्रांस में इसका ज़्यादातर यूज़ होता है, यूरोपियन लैंग्वेजेस के लिए इसका ज़्यादातर यूज़ होता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ keyboard है हमारे पास Dvorak keyboard, D V O R A K. This type of keyboard layout was developed to increase the typing speed by reducing the finger movement while typing. अब ये मत सोचिएगा कि D V O R A K है तो मतलब टॉप रो में D V O R A K वाला आपका पास जो लेआउट होगा, जी नहीं, ये इसका नाम ही इस तरह से दिया गया है और ये keyboard बनाया गया है आपकी टाइपिंग स्पीड को इंक्रीज़ करने के लिए। इसके अंदर जो आपके फिंगर्स की मूवमेंट है वो कम होती है। The most frequently used letters are kept in this keyboard. जो आप मोस्ट फ्रिक्वेंटली जो भी आप यूज़ करते हैं, जो हमारे ज़्यादातर यूज़ होती हैं कीज़, वो सबसे पहले आपकी लिख गई होती हैं, उनकी कीज़ टॉप में कर दी गई होती हैं ताकि आपकी जो है मूवमेंट है फिंगर्स की वो कम हो।
नेक्स्ट, अब हमारे पास ये तो हमने टाइप्स की बात करी, अब हमारे पास कुछ एक सम अदर टाइप्स भी होते हैं कंप्यूटर keyboard के, उसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि पहला है आपका फ्लेक्सिबल keyboard. हमारे पास कुछ एक इस तरह के फ्लेक्सिबल keyboard आते हैं जिनको आप तोड़ मरोड़ सकते हैं, मतलब उनको फोल्ड कर सकते हैं। Made of soft silicone with highly portable, वो सॉफ्ट सिलिकॉन से बने होते हैं जो हाईली पोर्टेबल होते हैं। It is water and dust resistant, पानी का और डस्ट का इसके ऊपर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। It does not make a sound when being use, जब आप फ्लेक्सिबल keyboard को इस्तेमाल करते हैं तो वो कोई भी साउंड प्रोड्यूस नहीं करता है। That's why it is called a silent keyboard, इसीलिए फ्लेक्सिबल keyboard को साइलेंट keyboard भी कहा जाता है। नेक्स्ट है ergonomic keyboard. This type of keyboard is beneficial for your body posture. जो इर्गोनिक keyboard हैं वो बनाए गए हैं आपके बॉडी पोस्चर को देखते हुए। Instead of adjusting yourself to fit the computer sorry keyboard, जैसे कि अभी हम लोग कोई भी keyboard इस्तेमाल करते हैं तो हम खुद को अकॉर्डिंग टू जो keyboard सामने रखा है उसके अकॉर्डिंग हम अपनी बॉडी को जो है एडजस्ट करते हैं। बट एर्गोनॉमिक keyboard में क्या है, आपकी बॉडी को एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, keyboard ही उस तरह से बनाया गया है कि वो आपकी बॉडी में एडजस्ट कर जाता है। It is design to fit you easily, ease of use and reduce strain. बहुत आसानी से आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं और इसके द्वारा आपकी उंगलियों में, आपके हाथों में ज़्यादा स्ट्रेन भी नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है वायरलेस keyboard. नाम से पता चल रहा है कि keyboard में वायर नहीं होगी, वो वायरलेस होगा। It is a computer keyboard that is connected to computers, laptops और टैबलेट्स विदाउट एनी केबल्स। ये केबल्स के बिना ही आपके कंप्यूटर, लैपटॉप या टैबलेट्स के साथ में हम इसको जोड़ सकते हैं। अब जब ये केबल ही नहीं है, जब ये कैसे जुड़ेगा फिर ये आपके कंप्यूटर के साथ में, तो ये यूज़ करता है रेडियो फ्रिक्वेंसीज को, इंफ्रारेड या ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी को किसी भी डिवाइस के साथ कनेक्ट करने के लिए। नेक्स्ट है मैकेनिकल keyboard. अब मैकेनिकल keyboard क्या होता है? It is made with high quality that commonly used in both home and offices. ये एक हाई क्वालिटी का keyboard होता है जो आपके घरों में या ऑफिसेज में हम लोग यूज़ करते हैं। और इसकी खास बात जिससे आपको याद, आपको पता चल जाएगा कि ये मैकेनिकल keyboard है, इसके अंदर एलईडी लाइटनिंग लगी होती है। इट ऑफर्स, ये ऑफर करता है framing, switches, type print methods को, functionality, PCB board, key construction, LED lighting और मोर अदर features. तो ये सारे features जो हैं वो मैकेनिकल keyboard में होते हैं। नेक्स्ट है virtual keyboard. It is a software based keyboard that enables users to type without the need for physical keys.
अब इसका मैं आपको सीधा साफ शब्दों में आपको समझाती हूँ कि वर्चुअल keyboard क्या हुआ। आप मोबाइल के ऊपर टाइप करते हैं, आपके पास एक keyboard आप मोबाइल के ऊपर खुलता है, वही आपका क्या है, वर्चुअल keyboard है। आपने वहाँ पे चेक भी किया होगा कि आपको ऑप्शन भी आती है कि किस तरह का आपको ये keyboard चाहिए वर्चुअल में। तो जी बोर्ड होता है, ओ एस के बोर्ड होता है। O S K means on screen keyboard. It it is also include option to insert emojis, stickers और एनिमेटेड जी आई एफ्स। और इस वर्चुअल keyboard में कुछ एक एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं, इसके द्वारा आप इमोजीज़ को, किसी भी स्टिकर्स को या कोई भी एनिमेटेड जी आई एफ्स को आप एंटर कर सकते हैं। नेक्स्ट है प्रोजेक्शन keyboard. नाम से पता चल रहा है कि अब डायरेक्टली आपका keyboard नहीं होगा, एक keyboard की प्रोजेक्शन आपकी किसी भी सरफेस के ऊपर ले सकते हैं और आप वहाँ से उसको टाइप कर सकते हैं। लास्ट है आपके पास gaming keyboard. A keyboard that contains a few specific keys used for gamers is known as gaming keyboard. एक ऐसा keyboard जिसके अंदर कुछ एक एक्स्ट्रा स्पेसिफिक कीज़ लगी होंगी जो गेम के द्वारा, जब आप कोई भी गेम खेलते हैं उसके अंदर चाहिए होती हैं वो कीज़, वो इस keyboard में लगी हुई होंगी और इसी को हम गेमिंग keyboard कहते हैं। नेक्स्ट अब हम देखते हैं कि ये कैसे कैसे होते हैं। आपके सामने कुछ एक पिक्चर्स हैं। देखिए, सबसे पहले फ्लेक्सिबल keyboard है, उसके बाद इर्गोनॉमिक keyboard है जो अकॉर्डिंग टू आपके बॉडी पोस्चर के द्वारा बनाया गया होता है। नेक्स्ट है वायरलेस keyboard जिसमें आपके वायर नहीं होगी। नेक्स्ट है मैकेनिकल keyboard, मैंने आपको पहले भी बताया याद रखने का तरीका, इसके अंदर एलईडी लाइटिंग लगी होती है। आगे है वर्चुअल keyboard. देखिए एक इसमें आपने दिखा भी रखा है हमने कि एक पर्सन जो है टाइप कर रहा है अपने टैबलेट के ऊपर। और नेक्स्ट है आपका प्रोजेक्शन keyboard. देखिए एक प्रोजेक्शन हुई है keyboard की टेबल के ऊपर, वहाँ से जो है पर्सन टाइप कर रहा है। तो ये सारे आपके पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीबोर्ड्स हैं जो market में अवेलेबल हैं, जिनका आप यूज़ करते हैं। अब बात आती है, हम keyboard तो हमने जान लिया कि क्या होता है keyboard, बट keyboard की इन्वेंशन कब हुई है और किसके द्वारा की गई है, यह आपको पता होना चाहिए। There were different types of invention, बहुत तरह की टाइप इन्वेंशंस हुई हैं keyboard के बनने से पहले। Keyboard से पहले हमारे पास आया टाइपराइटर, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि टाइपराइटर था, उसी के बाद इसी के लेआउट के ऊपर हमारे पास keyboard बना है। तो टाइपराइटर थे, की पंचेस थे एंड टेलीप्रिंटर्स थे, जिन्होंने कंप्यूटर के keyboard को बनाने में सहायता की है। In the seventeen hundreds the first writing devices were designed. 1700 ईस्वी में जो है आपका बहुत सारे राइटिंग डिवाइसेस कुछ एक बन गए थे। एंड हेनरी मिल्स, एक हेनरी मिल्स नाम के पर्सन थे जिन्होंने सबसे पहले इसका कॉपीराइट लिया था, सॉरी पेटेंट लिया था लंदन में, इंग्लैंड में 1714 में।
ठीक है, तो 1714 में हेनरी मिल्स ने राइटिंग डिवाइस का एक पेटेंट लिया था अपने नाम पे, जो लंदन के रहने वाले थे। ऑल्दो इन 1868 में एक क्रिस्टोफर लेथम शोल्स जिन उन्होंने डेवलप किया और पेटेंट लिया फर्स्ट प्रैक्टिकल टाइपराइटर का। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि इन्वेंशन किसने की है keyboard की, तो वो हैं आपके क्रिस्टोफर लेथम शोल्स। 1868 में इन्होंने keyboard का इन्वेंशन किया था। तो देखिए, Christopher Latham Sholes was an American inventor, ये अमेरिका के रहने वाले थे। Who invented the QWERTY keyboard, जिन्होंने क्वर्टी keyboard को बनाया, along with Samuel W Soule, Carlos Glidden and John Pratt. इन तीनों की सहायता से उन्होंने जो है क्वर्टी keyboard का आविष्कार किया था। Has been contented to be one of the inventors of the first typewriter in the United States. और ये सारे जो थे यूनाइटेड स्टेट में रहने वाले थे, जिन्होंने फर्स्ट टाइपराइटर का आविष्कार किया, क्वर्टी keyboard का आविष्कार किया। अब आगे है different types of keys on keyboard. हमने keyboard के बारे में जान लिया, डेफिनेशन जान ली, उसके features जान लिए, बट अब जो उसमें कीज़ लगी होती हैं वो कैसी कैसी कीज़ उसमें लगी होती हैं। हमने बात करी कि 104 कीज़ उसमें लगी होती हैं। तो देखिए, सबसे पहले होती हैं आपकी अल्फ़ाबेट कीज़, जो 26 अल्फ़ाबेट कीज़ हैं आपकी ए टू जेड से लेकर के ए बी सी डी, ये सारी आपकी अल्फ़ाबेट कीज़ होती हैं जो आपके keyboard के ऊपर लगी हुई होती हैं। नंबर कीज़, नाम से पता चल रहा है, नंबर्स होंगे, 10 नंबर्स होंगे 0 से लेकर के 9 तक। उसके बाद कुछ एक स्पेशल कीज़ होंगी जैसे कि space bar, caps lock, back space, shift, enter, symbol and tab keys. उसके बाद आपके पास फंक्शंस कीज़ होती हैं। हमारे पास 12 तरह की फंक्शन कीज़ होती हैं जो keyboard पे लगी होती हैं, F1 से लेकर F12 तक। आगे है navigation keys. Every keyboard has some special navigation keys. हर एक keyboard में कुछ एक स्पेशल नेविगेशन कीज़ होती हैं, जैसे कि कर्सर कंट्रोल कीज़, जो एरो कीज़ होती हैं आपकी, होम कीज़ होगी, एंड कीज़ है, कंट्रोल है, ऑल्ट है, page up, page down, delete, insert, ये सारी आपकी नेविगेशन कीज़ होती हैं। ये देखिए आपके सामने अब एक keyboard का लेआउट है, कंट्रोल की जिसमें दिखाई गई है, फंक्शन की सबसे टॉप में होती है F one to F twelve, एक साइड में आपका न्यूमेरिक कीपैड होता है, नेविगेशन की देखिए अप डाउन, ये इंसर्ट डिलीट वगैरह एक साइड में ही होती हैं, और कंट्रोल कीज़ आपके जो keyboard है उसके बिल्कुल नीचे वाले हिस्से में लगी हुई होती हैं। ठीक है, तो ये आपका टाइप है कीज़ का, किस तरह से ये लेआउट है आपका keyboard का।
तो आज के लेक्चर में हमने जाना एक keyboard के बारे में, keyboard के features के बारे में, उसको इन्वेंट किसने किया है, उसके कुछ एक टाइप्स। तो जो एग्ज़ाम में याद रखने वाली बात है वो हैं आपके जो टाइप्स मैंने आपको बताए, पहले क्वर्टी, एजर्टी और ड्वार्फ, और उसके बाद कुछ एक अलग से जो हमारे market में अवेलेबल हैं keyboard, जैसे कि आपका मैकेनिकल keyboard हो गया, आपका एर्गोनॉमिक keyboard हो गया, आपका वर्चुअल keyboard हो गया, तो जिनके बारे में आपको थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम keyboard में जितनी भी ये कीज़ लगी होती हैं इनके फंक्शंस के, इनके यूज़ के बारे में जानेंगे और कुछ एक शॉर्टकट कमांड्स के बारे में जानेंगे। तो आशा करती हूँ कि आप सबको इस वीडियो से थोड़ी सी जानकारी हासिल हुई होगी। नेक्स्ट वीडियो कल आपका फिर से लेकर के मैं हाजिर होंगी, तो कल का वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा, जो keyboard के इसी के अंदर एक नेक्स्ट हमारा लेक्चर होगा keyboard के बारे में ही। तब तक के लिए धन्यवाद। Keep watching, keep learning.